ओम शान्ति आज बाबा की मुर्ली अभ्यक्त रूप से चले रहे बाबा की महावाक्य हैं और इस मुर्ली की ओरिजिनल डेट है 25 नौवेंबर 1993 और आज की मुर्ली का सार है सहज सिद्धी प्राप्त करने के लिए ज्ञान स्वरूप प्रयोगी आत्मा बनो क्योंकि हम बच्चे कई बार ऐसी कम्प्लेन करते हैं कि हमें सिद्धी नहीं मिल रहे लेकिन सिद्धी मिले सिद्धी सफल्ता के सिद्धी हो चाहे कोई भी सिद्धी जो बाबा हमें कहते हैं कि इस राजियोग से ज्ञान मार्क से मिलनी चाहिए वो सिद्धी नहीं मिल रही तो उसका कारण क्या है विधी राइचने है और बाबा केते हैं सहज सिद्धी प्राप्त करने के लिए विधी क्या है? ज्यान स्वरूप प्रयोगी आत्मा बनो एक तो ज्यान स्वरूप बनो और फिर योगी तो है पर साथ में प्रयोगी भी बनो सिर्फ ज्यान सुनने सुनाने वाले नहीं ज्यान स्वरूप बनो प्रैक्टिकल कर्मों में ज्यान स्वरूप होकर आओ और दूसरा सिर्फ योग लगाने वाले नहीं योग के आधार से जो परिवर्तन आना चाहिए उस परिवर्तन का प्रैक्टिकल आप्लिकेशन जीवन में दिखाई दे, तो आज ज्यान दाता वर दाता अपने ज्यानी तो आत्मा योगी तो आत्मा बच्चों को देख रहे हैं, बाप ज्यान दाता वर दाता है और बाबा का हर बच्चा ज्यानी तो आत्मा योगी तो आत्मा बच्चा है ही, हर एक बच्चा ज्यान स्वरूप और य योग युक्त कहां तक बना है, ज्यानी और योगी तो है, ज्यान सुनते सुनाते हैं, योग लगाते हैं, लेकिन ज्यान सुरूप और योग युक्त कहां तक बना है, अब ज्यान सुरूप की निशानी क्या है, हर करम नॉलिजफुल, पावर्फुल, लफुल होगा, और ज्ञान सुनने और सुनाने के निमित बने है वा ज्ञान स्वरूप बने हैं। सुनते सुनाते तो है ज्ञान लेकिन बस वही तक है या ज्ञान स्वरूप बने हैं। समय प्रमान योग लगाने वाले बने हैं वा सदा योगी जीवन अर्थात हर करम में योग-युक्त, युक्ति-युक्त, सदा वा स्वत्थ के योगी बने हैं समझा कि समय प्रमान योग लगाते हैं कि 4-5 बजे तक योगी है फिर नुमा शाम के समय योगी है या सारे दिन सदा योगी जीवन वाले हैं अब योगी जीवन माना ऐसा नहीं कि फिर जैसे चार से पांच में बैठ के योग करते हैं, ऐसे सारे दिन हम बैठ के योग कर रहे हैं. योगी जीवन माना कर्म में आते योग युक्त सो युक्ती युक्त है स्वतह वा सदा के योगी बने है माना हर करम बाबा की याद में एक्यूरेट करने वाले बने है किसी भी ब्रामन आत्मा से कोई भी पूछेंगे कि ज्यानी और योगी है तो क्या कहेंगे? हां कहेंगे, सबी ज्यानी और योगी है, सबी है, ज्यान स्वरूप बनना अर्थाथ हर संकल बोल और कर्म समर्थ होगा, Knowledgeful अर्थात, Powerful जब हम ज्यान स्वरूप हैं तो हर संकल, बोल और करम समर्थ होगा समर्थ का opposite क्या है? व्यर्थ तो कोई भी कमजोरी वश संकल, बोल और करम व्यर्थ नहीं होता हर करम संकल और बोल समर्थ होता Knowledgeful की निशानी व्यर्थ समाप्त होगा क्योंकि जहां समर्थ है, वहां व्यर्थ हो नहीं सकता समर्थ शब्द जो है, वो बहुत बढ़िया है क्योंकि इसका English translation भी accurate नहीं है समर्थ माना सफल भी, शक्तिशाली भी तो बाबा कहते हैं, समर्थ होगा, व्यर्थ नहीं होगा ना वेस्च होगा, ना कमजोर होगा, हर संकल, बोल और करम पावर्फुल भी होगा और सफल भी होगा जैसे प्रकाश और अंधियारा साथ साथ नहीं होता तो ज्ञान प्रकाश है और व्यर्थ अंधकार है वर्तमान समे व्यर्थ को समाप्त करने का एटेंशन रखना है लेकिन जैसे अंधकार को समाप्त करने की कोई और विधी नहीं बस प्रकाश से ही अंधकार समाप्त होता ऐसे ही जब समर्थ बनेंगे तभी व्यर्थ खतम होगा और समर्थ बनने की विधी क्या ज्यान सुरूप बनना जब भी संकल पले बोल बोले करम में आए तो चेक करें मेरा संकल बोल और करम ज्यान सम्मत है ज्यान सुरूप है तभी व्यर्थ समाप्त होगा तो बाबा कहते हैं, सबसे मुख्य बाद संकल्प रूपी बीज को समर्थ बनाना है अगर संकल्प रूपी बीज समर्थ है, तो वाणी, कर्म, संबन, सहजी समर्थ होई जाता है लेकिन संकल्प के पीछे तो संसकार भी है, बुद्धी भी है तो जब बुद्धी ज्यान युक्त होगी, संसकार दिव्य होँगे, संसकार देवी होँगे तब ही तो हर संकल्प समर्थ होगा और अगर संकल्प समर्थ है, तो नैचरल है कि बोल, कर्म, संबन, संपर्ग सब समर्थ हो जाता है तो ज्ञान सुरूप अर्थात हर समय, हर संकल्प, हर सेकेंड समर्थ समझा ज्ञान सुरूप के निशाने क्या है? कुछ भी वियर्थ नहीं Knowledgeful और Powerful हर संकल्प, हर समय, हर सेकेंड योगी तो आत्मा सभी बने हो ज्ञान सुरूप समझ लिया अब योगी से प्रयोगी है न? तो योगी तो आत्मा सभी बने हो लेकिन हर संकल्प, स्वत, योग, युक्त, युक्ती युक्त हो इसमें नंबरवार है अब योग किस से है हमारा? योग है सागर से ज्ञान के सागर, प्यार के सागर, सर्वशक्तिवान भाबा से, तो जिससे योग है, अगर हम योगी आत्मा हैं, और हमारा योग सर्वशक्तिवान से है, हमारा योग ज्ञान के सागर से है, तो अगर उनके साथ हमारा योग है, तो हमारी अवस्था भी बाप समान होने चाहिए और उस अवस्था में हमारा हर संकल्प युक्ती युक्त होगा, accurate होगा बाबा केते हर संकल्प स्वता ही योग युक्त युक्ती युक्त हो इसमें कई नंबरवार बन जाते हैं क्यों नंबर बने हैं? जब विधाता एक है, विधी भी एक है, बाबा भी एक है और योग की विधी भी एक है तो फिर योग की सिद्धी क्यों नहीं हो रही? तो बाबा केते हैं फिर नंबर क्यों है? तो बाप दादा ने देखा योगी तो बने हैं लेकिन प्रयोगी कम बनते हैं जैसे दुनिया में भक्ती और ग्रिहस्त को अलग कर दिया था न कि मंदिर में जाते तो पूरा भगत का स्वरूप और घर आते तो वही ग्रिहस्ती विकारी का स्वरूप ऐसे ही अभी क्या करते योग और प्रयोग दुनों को अलग करते थे जब बैठ के योग लगाते तो बिलकुल बाबा और मैयाथवा लेकिन जैसे ही योग लगा कर उठे तो फिर उस योग को जीवन में प्रयोग नहीं करते करम योगी बन कर नहीं चलते कर्मों में आते समय योग युक्त होकर युक्ति युक्त करम नहीं करते तो बाबा केती बाब दादा ने देखा योगी तो बने हैं लेकिन प्रयोगी कम बनते हैं योग करने और कराने दोनों में सभी होश्यार हैं अच्छे आँखें खुली करके योग कर भी रहे हैं, करा भी रहे हैं लेकिन जैसे ही गदी से उठते हैं चाए योग करने की गदी चाए कराने की गदी गदी छोड़ी तो योग भी तूट जाता है फिर उस योग का जो जीवन में जो प्रतिविंब दिखाई देना चाहिए वो नहीं होता, ऐसा कोई है जो कहें कि योग कराना नहीं आता, सबको आता है, तो बाबा कहते हैं, जैसे योग करने कराने में योग्य हो, ऐसे ही प्रयोग करने में योग्य बनना और बनाना है, अब योग को प्रयोग, प्राक्टिकल अप्लिकेशन करने में, योगी जीवन बनाने में, कर्मों में योग युक्त सो युक्ति युक्त बनने में वो योग्य बनना और बनाना है इसको कहा जाता है योगी जीवन अर्थात योग युक्त जीवन अभी प्रयोगी जीवन की अवश्यकता है जो योग की परिभाशा जानते हो वर्णन करते हो वो सभी विशेषताई योग में आती है इसको अंडरलाइन करना अब वैसे तो कहेंगे राज योग के बेनेफिट्स तो जब किसी को सुनाते हैं कि राज योग से ये प्राप्तिया होती हैं ये इसिद्धिया होती हैं तो बाबा कहते हैं जब हम योगी जीवन वाले हैं तो योग की विशेषताई हमारे जीवन में दिखाई देती हैं क्योंकि वैसे तो कहेंगे कि योगी माना प्रकृती जीत बनेंगे संसकारों पर विजयी बनेंगे, विकरमा जीत बनेंगे लेकिन क्या हम योगी बने तो प्रकृति जीत संसकारों पर विजय पाने वाले और विकारों पर विजय पाने वाले बने तो बाबा केती योग के जो benefits है वो practical जीवन में नजर आते हैं सबसे पहले अपने आप में ये चेक करो कि अपने संसकार परिवर्तन में कहां तक प्रयोगी भने हो क्योंकि योग से तो विकर्म विनाश होते हैं संसकार परिवर्तन होते हैं जब हम बाबा से योग लगा रहे हैं जो गुणो शक्तियों का सागर है तो ऐसे बाबा से योग लगाकर हमारे संसकार बाप समान बन रहे हैं या हमारे संसकार वही के वही हैं तो हमारे योग का प्रयोग कहा हो रहा है तो बाबा केते सबसे पहले अपने आप में चेक करो कि अपने संसकार परिवर्तन में कहा तक प्रयोगी बने हो योग का पहला अप्लिकेशन योगी के संसकार परिवर्तन होते हैं हमारा योग जिससे है उसके संसकार हमारे संसकार बनने चाहिए तो बावा कहते हैं क्योंकि आप सबके स्रेष्ट संसकार ही स्रेष्ट संसार के रचना की नीव हैं क्योंकि ये प्रकृती और सर्वार्थमाई ये संसार हमार्या इंतजार कर रहा है कि हमारे संसकारों के परिवर्तन के आधार से संसार परिवर्तन हो अगर नीव मजबूत है तो अन्य सभी बातें स्वयम मजबूत हुई ही पड़ी है नीव क्या है हम बच्चों का संस्कार परिवर्तन तो ये देखो कि संस्कार समय पर कहा दोखा तो नहीं देते हैं जो पुराने संसकार हैं, ऐसा तो नहीं कि समय पर धोखा दे देते हैं, क्या बाबा के संसकार सो मेरे संसकार ऐसे बन गएं? स्रेष्ट संसकार को परिवर्तन करने वाले कैसे भी व्यक्ति हो वस्तु हो परिस्थिती हो योग के प्रयोग करने वाली आत्मा का स्रेष्ट को स्रेष्ट से साधारंता में हिला नहीं सकते बाबा कहती गेनी कि व्यक्ति अनुकूल है परिस्थिति अनुकूल है तो हमारे संसकार भी स्रेष्ट है लेकिन व्यक्ति, समय, परिस्थिति कैसा भी हो बाबा कहती ऐसा नहों वो हमारे स्रेष संसकारों को साधारंता में ले आए क्या हमारे दिव्य संस्कार, स्रेश्ट संस्कार इतने पक्के हुए क्योंकि योग का प्रयोग है संस्कार परिवर्तन ऐसे ने कि बात ही ऐसी थी, व्यक्ति ही ऐसा था, वायू मंडल ऐसा था, इसले स्रेश्ट संस्कार को परिवर्तन कर साधारन वा व्यर्थ बना दिया तो फिर सर्वशक्तिवान से हमारा योग क्या है? अगर हम पर परिस्थिति या व्यक्ति या वायू मंडल का प्रभाव पढ़ जाता, तो इसका मतलब हम इतने पक्के योगी नहीं है कि बाबा का प्रभाव अटल अचल हम पर पढ़े तो बाबा कहते हैं कि ऐसा योगी बनना है कि कैसा भी व्यक्ति हो, कैसा भी वायू मंडल हो, कैसी भी परिस्थिति हो, हम पर ऐसा प्रभाव ना डाल सके कि हमारे स्रेष्ट संसकार परिवर्थन हो साधारन या व्यर्थ बन जाए तो इसको प्रयोगी आत्मा कहेंगे क्या? बाबा कहते हैं, अगर समय पर योग की शक्तियों का प्रयोग नहीं हुआ अब योग तो है, पर योग की शक्ति क्या है? कि संसकार परिवर्थन हो अगर समय पर वो ही नहीं हो रहा, तो इसको क्या कहा जाएगा, तो फिर योगी आत्मा है, ये टाइटल ठीक नहीं बैठता, तो पहले इस foundation को देखो, कि कहां तक समय पर प्रयोगी बने हैं, अगर स्व के संसकार परिवर्तक नहीं बने हैं, तो नए संसार परिवर्तक कैसे ब बदल सत्यू गाएगा, लेकिन संसार परिवर्तन की जो नीव है, स्व का संसकार परिवर्तन, अगर वो ही नहीं नजर आ रहा, तो संसार परिवर्तन राज्योग से कैसे होगा, अब बाबा केते, प्रयोगी आत्मा की पहली निशानी है, संसकार के उपर सदा प्रयोग में दूसरी निशानी क्या है, प्रकृती द्वारा आने वाली परिस्थितियों पर योग के प्रयोग द्वारा विजई, अब प्रकृती, ये शब्द तो बहुत सारी बातों को इंक्लूड करता है, प्रकृती माना पांच तत्व, वस्तु, साधन, साल्वेशन, ये शरीर, तो ये जो प्रकृती है, ये सदा हल्चल में रहती है, कभी कुछ अनुकूल होगा, कभी कुछ और होगा, तो बाबा केते प्रकृती की हल्चल के बीच अचल रहना, ये योग का प्रयोग है, समय प्रति समय प्रकृती की हल्चल भी योगी आत्मा को अपने तरफ आकर्शित कर प्रकृति की हलचल, प्रकृति की हलचल में सब चीज़ें आजाती हैं, जो वस्तुएं हम यूज करते हैं, जो भी साधन सालवेशन अपनाते हैं, ये शरीर है, नाच्रल केलामिटीज है, पांच तत्वों की हलचल है, हर चीज प्रकृति, आत्मा परमात्मा की सिवा सब तो बाबा केते हैं, वो प्रकृति में जो परिवर्तन आता है, हलचल होती है, वो योगी आत्मा को आकरशित कर देती हैं, मना प्रभावित कर देती हैं, ऐसे समय पर योग की विदी प्रयोग में आती हैं, कभी योगी पुरुष को वा पुरुषोत्तम आत्मा को प्रकृत प्रभावित तो नहीं करती है अभी अपने को पूछना है अभी पीछे एक बात हुई तो कोई कहता मेरा फोन लॉक हो गया और खुला नहीं तो बहुत टेंशन हो गई किसमें डेटा है फोन नंबर है तो अब क्या है प्रकृति की हलचल है लेकिन वो जो प्रकृति की हलचल ह वो कितना प्रभावित कर देती है आत्मा को अब वो तो सधारन आत्मा के लिए ठीक है लेकिन क्या योगी आत्मा उस समय योग बल से उस प्रकृति की हलचल में अचल रहने का प्रयोग कर पाती है तो बाबा कहते क्योंकि ब्राम्भन आत्माई पुरुषोत्तम आत्माई ह पुरुषोत्ता मात्मा हम प्रकृति पती है तो प्रकृति की हलचल में प्रभावित होना यह हमें शुभा नहीं देता प्रकृति पुरुषोत्ता मात्माओं की दासी है मालिक दासी के प्रभाव में आ जाए इसको क्या कहेंगे यह तो काईदा नहीं है आज कल पुर्शोत्तम आत्माओं को प्रकृती साधनों और साल्वेशन के लूप में प्रभावित करती है आज आत्मा को मुख्य जो चीज प्रभावित करती है वो है साधन और साल्वेशन जैसे example दिया ना फोन का या पंखा, AC, बिजली या आज हम technology यूज करते हैं सेवा के लिए या किसी भी और चीज के लिए तो ये internet, laptop, ये सारे साधन साल्वेशन, गाड़ी या आप सुचो ठंडी, गर्मी की बात होती है तो heater है, cooler है, ये सारी बातें आज आत्मा को प्रभावित करती है तो बाबा केते ही, मुख्य जो साधन साल्वेशन की बात है, क्योंकि बीमार भी होते हैं तो दवाई खा लेते हैं लेकिन जब साधन साल्वेशन फेल होते हैं, चाहे थोड़ी देर के लिए ही हो लेकिन उस समय पर देखना है, कि क्या मुझे वो प्रभावित करती है कि चाहे योगी जीवन है चाहे सेवा है उसका आधार नजर ऐसा आता है कि साधनवा सालवेशन है अगर साधनवा सालवेशन हलचल में आता तो जैसे योगी जीवन से व्योगी जीवन और सेवाधारी जीवन से बिलकुल सेवा बंद हो जाती तो ये जो निर्भरता आ गई है बाबा मुख्य इसकी चेकिंग करने को कह रहे हैं क्योंकि हमारी जीवन का आधार, हमारी सेवा का आधार, हमारी अवस्था होने चाहिए ना कि कोई प्रकृति का साधन और साल्वेशन लेकिन अगर हमने फाउंडेशन किसी साधन साल्वेशन को बनाया है तो फाउंडेशन हल्चल में आएगा तो फिर वो जो याद और सेवा है या जीवन और सेवा है वो तो जरूर प्रभावित होगी तो देखना है आधार क्या है तो बाबा कहते है आजकल पुर्शोत्तम आत्माओं को प्रकृति साधन और साल्वेशन के रूप में प्रभावित करती है साधन वा साल्वेशन के आधार पर योगी जीवन है साधन वा साल्वेशन कम तो योग-युक्त भी कम है है न, मच्छर काट रहे हैं, सर्दी है, गर्मी है, कुछ और है, तो फिर योग में भी कमी नजर आती है, विंटर आएगा, तो फिर योग अमृत वेला में सोने लगेगा, तो साधन सालवेशन के आधार से योग की अवस्ताज नजर आती है, इसको कहा जाता है प्रभावित ह होना, योगी वा प्रयोगी आत्मा की साधना के आगे साधन स्वता ही स्वयम हाते हैं, लेकिन अगर हम योगी आत्मा हैं, तो हमारी साधना साधनों का आधार बन जाती है, साधन साधना का आधार नहीं हो, लेकिन साधना साधनों को स्वता आधार बनाएगी, इसको कहा जा आत्मा भी ऐसा नहीं कि बिना साधनों के कारे करेगी लेकिन उसकी साधना की अवस्था साधनों को आकर्षित करके लाईगी तो चेक करो संसकार परिवर्तन विजई और प्रकृती के प्रभाव की विजई कहां तक बने हैं दो पॉइंट तो बाबा ने चेकिंग की बताई प्रयोगी आत्मा की निशानी के आद रूप से अब तीसरे निशानी है विकारों पर विजई योगी वा प्रयोगी आत्मा के आगी ये पांच विकार जो दुसरों के लिए जहरीले साप है आत्मा का तो आज ये हाल है कि वो विकारों पर विजई की कलपना भी नहीं कर सकते बुद्धी में भी नहीं आता कि कामजीत जीवन हो क्योंकि जहरीले साप की तरह जैसे बिलकुल वो जहर नस नस तक पहुँचा हुआ है तो बाबा कहते हैं ऐसे विकारों पर सहेज विकार जीत ये है योग की सिध्धी तो बाबा कहते हैं योगी वा प्रयोगी आत्मा के लिए पांच विकार जो दुसरों के लिए जहरीले साप है लेकिन आप योगी प्रयोगी आत्माओं के लिए ये साप गले की माला बन जाते हैं। आप ब्राह्मनों के और ब्रह्मा बाप के अशरीरी तपस्वी शंकर स्वरूप का यादकार। सुना, ये जो शंकर स्वरूप है, वो क्या है? हम बच्चे और ब्रह्मा बाप के अशरीरी तपस्वी स्वरूप का यादकार है, ये शंकर स्वरूप। अभी भी भक्त लोग उस स्वरूप को पूझते हैं, तपस्वी स्वरूप को और गाते रहते हैं। और दूसरा यादगार है ये साप आपके अधीन ऐसे बन जाते जो आपके खुशी में नाचने की स्टेज बन जाते जिसको दिखाया श्री कृष्ण शेश शया पर डांस कर रहे है ना शेश नाग पर डांस कर रहे हैं तो बाबा कहते हैं ये दो चित्र जो हैं वो विकारों की अधीनता की निशानी हैं जब विजई बन जाते हैं तो क्या अनुभव करते हैं क्या स्थिती होती हैं खुशी में नाचते रहते हैं तो विकार जैसे नीचे हैं और आत्मा के अवस्था विकर्मा जीत की इतनी उची है कि निरंतर खुशी में नाचते हैं, तो ये स्थिती स्टेज के रूप में दिखाई है, स्थिती को भी स्टेज कहा जाता है न, ऐसे विकारों पर विजय हो, इसको कहा जाता है प्रयोगी, तो ये चेक करो, कहां तक प्रयोगी बने हैं, अगर योग का समय पर प्रयोग नहीं है, योग की विधी के समय पर सिद्धी नहीं, तो यथार्थ विधी कहेंगे, फिर जरूर है कि हमें योगी कहने का title, कहलाने का title नहीं मिल सकता समय अपनी तीवरगती समय प्रती समय दिखा रहा है प्रकृति भी हल्चल करती है संसकार धुक, जो पुराने संसकार है वो भी अपना काम करते है बाबा कहते है विकार भी अपनी पूरी पराकाष्ठा पर इमर्ज होते हैं, तो समय तो बहुत तिव्रगती से आगे बढ़ रहा है, अनेकता, अधर्म और तमो प्रधानता हर शेत्र में तिव्रगती से बढ़ती जा रही है, अनेकता, अधर्म और तमो प्रधानता ये धीरे धीरे हर शेत्र में बढ़ती जा रही है, बहुत तेजी से क्यों? क्योंकि बाबा कहते हैं समय अंत का बहुत फास्ट आ रहा है। ऐसे समय पर आपके योग के विधी की सिध्धी वा विधी के सिध्धी में वृद्धी तीवरगती से होना अवश्यक है। नंबर आगे बढ़ने का आधार है प्रयोगी बनने की सहज विधी। जितना प्रयोगी बनेंगे योगी तो है पर जितना प्रयोगी बनेंगे उस विधी से नंबर आगे मिलेंगे। तो बाप दाधा ने क्या देखा, समय पर प्रियोग करने में तीवर गती के बजाए साधारन गती है, अभी इसको बढ़ाओ, तो क्या होगा, सिद्धी स्वरूप अनुभव करते जाएंगे, आपके जड़ चित्रों द्वारा सिद्धी प्राप्त करने का अनुभव करते रह हो, कहते हैं, कि जड़ चित्र के सामने गए, तो जो संकल्प किया, वो सिद्ध हो गया, ऐसे ही, आज हम ब्रामन आत्माई, चैतन्य, जिनके जड़ स्वरूप से भी आज तक सिद्धी के अनुभॵती होती है, ऐसी आत्माओं को कितना सिद्धी स्वरूप होना चाहिए, ल तो यह जो प्रयोगी बनने का जो गयाप है, या ज्यान स्वरूप बनने का जो गयाप है, उसको जितना भरेंगे, उतना सिद्धी स्वरूप भी हो जाएंगे, बाबा कहते हैं, रिद्धी सिद्धी वाले नहीं हो, विद्धी से सिद्धी है, तो समझा क्या करना है, है सब कुछ लेकिन समय पर प्रयोग करना और प्रयोग सफल होना इसको कहा जाता है ज्ञान सुरूपात्मा ऐसे ज्ञान सुरूपात्मा अती समीप और अती प्रिया है बाबा को प्रिया क्यों है ज्ञान सुरूपात्मा और योग का प्रयोग करने वाली आत्मा है अच्छा अब 24 नवंबर को ये 25 नवंबर 93 की बाबा की मुल्ली है न? तो 24 नवंबर को दो कुमारियों के समर्पन समारों के बाद रात्री 10 वजे दादी ओल राउंडर ने अपना पुराना चोला छोड बाप दादा की गोध ली 25 तारिक दो पहर में उनका अंतिम संसकार किया गया सायकाल मुर्ली के पश्चात दादियों से मुलाकात करते समय बाप दादा ने जो महावाक के उच्छारे वो इस प्रकार है तो पहले समर्पन समार हो था कुमारियों का फिर उसके बाद दादी ओल राउंडर ने शरीर छोड़ा और फिर उसके पश्चात चोन का अंतिम संसकार हुआ फिर बाबा की मुर्ली चली और इन दो घटनाओं के बाद बाबा दादियों से मुलाकात कर रहे हैं तो क्या कह रहे हैं दादियों को सुनो खेल में बिन बिन खेल देखते रहते हो ये है बेहत का ड्रामा, बेहत का खेल और फिर इसमें भी भिन भिन खेल सीन वन, सीन टू ऐसे चलते रहते हैं साक्षी हो खेल देखने में मज़ा आता है ना अब खेल में तो वेराइटी होती है कभी हसने की सीन, कभी रोने की सीन, कभी कैसी सीन, कभी कैसी सीन लेकिन हर सीन को साक्षी होकर देखते हैं तो मज़ा आता है चाहे कोई उत्सव हो, चाहे कोई शरीर छोड़े दोनों में क्या लगता है? खेल में खेल लगता है और लगता भी ऐसे ही है जैसे खेल होता है और समय प्रमान समाप्त हो जाता है जैसे दुनिया में भी कोई खेल होता है चाहे बहुत होरर फिल्म हो, ट्राजडी हो, कॉमेडी हो उसके एक ड्योरेशन होती है फिर वो खतम हो जाती है समाप्त हो जाती है फिल्म ऐसे ही बाबा कहते हैं यहां भी कितने प्रकार के खेल होते हैं ड्रामा में एक तो ड्रामक स्वयम एक बड़ा खेल है और इस खेल में जो खेल होते हैं उसके भी अवद्धी होती है वो खेल भी भिनविन प्रकार के होते हैं और फिर जैसे उसका समय पूरा हो जाता है तो वो खेल भी समाप्त हो जाता है ऐसे ही जो हुआ सहज समाप्त हुआ तो खेल ही लगता है यह न तो हर एक का पार्ट भी कैसे है एक खेल की तरह है फिर वो पार्ट समाप्त होता तो जैसे परदा गिर जाता है हर आत्मा का अपना अपना पार्ट है सर्वा आत्माओं की शुब भावना अनिक आत्माओं की शुब भावना प्राप्त होना ये भी हर आत्मा के भाग्य की सिद्धी है बाबा केते खेल तो सभी खेल रहे हैं और हर एक खेल की अवधी भी है अवधी पुरी होती तो समाप्त भी हो जाता है लेकिन भाग्य क्या है? भाग्य ये है कि उस खेल को ऐसा खेलें कि जब पाट समाप्त हो तब भी हर आत्मा जैसे दुनिया में भी कोई अक्टर होता है तो उसका लक्ष क्या होता है कि जब ये अक्ट पुरी हो तो सब कहें once more तो ऐसे ही बाबा कहते है जब यहां भी खेल में खेल समाप्त होता है तो उसमें यही सिद्धी है भाग्य की कि हर आत्मा की शुब भावना उस आत्मा के प्रति उसने कमाई हो तो बाबा कहते हैं सर्वा आत्माओं की शुब भावना अनीक आत्माओं की शुब भावना प्राप्त होना ये भी हर आत्मा के भाग्य की सिद्धी है तो उसने खेल कैसे खेला उस आधार से अंत में जब खेल समाप्त होता तो उसको शुब भावनाओं की सिद्धी मिलती देखा क्योंकि समर्पन समारों हुआ और दूसरे तरफ चोला बदलने का खेल देखा लेकिन तोनों क्या लगे खेल में खेल है न वो भी खेल ये भी खेल वो भी एक सीन ये भी एक सीन और हर एक को साक्षी होकर देखना और साक्षी होकर देखते हुए एक्टर ने किस प्रका से उसको दुआई मिलती हैं फर्क पड़ता है क्या स्थिती में फर्क पड़ता है बाबा पूछते हैं खेलने वाले को तो अच्छा खेल नहीं है पर देखने वाला भी ऐसे देखे कि वो दोनों को खेल की तरह देख सके स्थिती में फर्क ना पड़े अलोकिक स्वयमवर कि देखने में फर्क पड़ा किया बाबा पूछते हैं, या दोनु सीन को वैसे ही साक्षी होकर साथी के साथ मनोरंचन की सीट पर बैट कर देखा, थोड़ी लेहर बदली हुई कि नहीं, बाबा पुछते हैं जरा से भी हलचल नहीं हुई या हो गई, साक्षी होकर खेल देख तो वो अपने विधी का और वो अपने विधी का, खेल तो अलग-अलग होंगे, लेकिन हमें हर समय साक्षी हो कर देखने से, दोनों को एकरस अवस्था में, खुशी में देख सकेंगे. सहज नश्टो मोहा होना, ये बहुत काल के योग के विधी की सिद्धी है, पर ये जो साक्षीपन की अवस्था है, ये भी कैसे आती है, जब नश्टो मोहा हो, और नश्टो मोहा होना, ये बहुत काल के योग के विधी की सिद्धी है, इसलिए जितना योगी होंगे, उतना ख खेल में खेल देख सकेंगे, तो नश्टो मोहा सहज मृत्यू का खेल देखा, इस खेल का क्या रहस्य देखा, देह के स्मृति से भी उप्राम, चाहे व्यादी द्वारा, चाहे विधी द्वारा, और कोई भी आकर्षन अंसमे अकर्षित नहीं करे, तो बाबा कहती, दे की स्मृति से भी ऐसे उप्राम रहो, कि जब दे छुटे, तो भी दिखाई दे, कि आत्मा ने शरीर छोड़ा, आत्मा बाब दादा की गोद में समाई, इसको कहा जाते है, सहज चोला बदली करना, तो क्या करना है, नश्टो मोहा, सेंटर भी याद नहीं दूसरे के खेल को भी साक्षियो कर देखे, और अपना भी जब खेल समाप्त हो, तो कोई भी यादना है, इतनी योग की विधी की सिद्धी प्राप्त हो, पीचर्स को देखते हुए, बाबा कहते है, ऐसे नहीं कोई जिग्यासू याद आजाए, कोई सेंटर की वस्तू या कुछ किनारे किया हुआ याद आजाए, नहीं, सबसे न्यारे और बाप के प्यारे, ऐसी हमारी अवस्ता होने चाहिए, पहले सेंटर की चूटे हुए हो, कोई किनारे को साहारा नहीं बनाना है, बाकि सब किनारे हैं, साहारा एक बाबा है, या बुद्धी में चिपके सिवाए मनसिल के और कोई लगाओ नहीं हो, अच्छा, अब निर्मन शानता दादी से बाबा मुलाकात कर रहे हैं, बाबा केते संगठन अच्छा लगता है, संगठन की विशेश शोभा हो, दादियां तो शोभा है, संगठन में कितना भी बड़ा संगठन हो, दादियां त सब की नजर कितने प्यार से आप सब के तरफ चाती है, जब तक जितनी सेवा है, उतनी सेवा शरीर द्वारा होनी ही है, कैसे भी करके शरीर चलता ही रहेगा, ड्रामा में जिसका जो पाठ है, तो बाबा केते, शरीर चलेगा और उस द्वारा उतनी सेवा होगी, शरीर को च चलाने का धंग आ गया है ना, अच्छा चल रहा है, क्योंकि बाब की और सबकी दुआई है, बाबा ने उस दिन भी कहा था, सदा स्वस्थ रहने का मंतर रहे, आत्मिक शक्ती, और आत्मिक शक्ती बाबा की दुआउं से, सर्व की दुआउं से बढ़ती है, तो उससे शरीर भी चलता है, खुश रहना है और खुशी बाटने है, और क्या काम है, सब देखते कितने खुश होते हैं, और खुशी बाट रहे हैं, था भी रहें, बाट भी रहें, जो बाट रहें, वो स्वयम को तो पहले मिलता ही है, आप सब एक एक दर्शनिय अमूरत हो, सब की नजर, न में तात्माओं की तरफ जाती है तो दर्शनिय मूरत् हो गए न मामा तो हमेशा कहती थी हम जैसे स्टेज पर है कहीं भी है हर आत्मा हमें देख रही है हमें कॉपी कर रही है सीख रही है तो ऐसे अपने को जिम्मेवार समझ के चलना है अच्छा अवियक्त बाब दादा की परस्नल मुलाकात है दो पइंट से ध्यां से सुनेगे पहली पोइंट ब्राम्वन जीवन का आधार याद और सेवा ब्राम्वन जीवन का आधार आज पाबनी कहा न ऐसा लगने लगा है कि आज ब्राम्वन जीवन भी साधन और सालवेशन के आधार से चल रही है तो लेकिन ब्रामन जीवन का आधार क्या होना चाहिए याद और सेवा ब्रामन जीवन के हर करम चाहे प्राप्ती है, चाहे डिस्सिप्लिन है, चाहे पुर्शार्थ है कुछ भी है उसका आधार क्या है याद और सेवा ड्रामा अनुसार ब्राह्मन जीवन में सभी को सेवा का चांस मिला हुआ है मिला हुआ है ना चाहे किसी को वाचा सेवा का चांस भी ने ऐसा भी कौन है जिसको वाचा सेवा का चांस ने क्योंकि किसे न किसे को ज्ञान तो सुना ही सकते हैं तो मंसा हो, वाचा हो, कर्मणा हो हर ब्रामन को सेवा का चांच सुरूर मिला है क्योंकि ब्रामन जीवन का आधार ही है याद और सेवा अगर याद और सेवा कमजोर है तो जैसे शरीर का आधार कमसोर हो जाता है, तो शरीर दवाईयों के धक्के से चलता है, जैसे गाड़ी को धक्का लगाते हैं, ऐसे शरीर को दवाई का धक्का चाहिए होता है, अगर शरीर में ताकत नहीं, ऐसे ही ब्रामण जीवन में, अगर याद और सेवा का आधार मस्प बोब जो nei है तो वो ब्राम्हन जीवन भी गभी कभी तेज चलेगी तो बॉज एस आछ बाबाने ने पॉज तो बॉज जाएनि हो गईए तो भड़ एके से चलजाएगी कोई शययोग मिले कोई कोई circumstance मिले तो चलेंगे, नहीं तो डिले हो जाएंगे, इसलिए याद और सेवा का विशेश आधार सदा शक्ति चाहिए, शक्ति शाली चाहिए, तो ब्रामन जीवन का आधार जो है, जिससे ब्रामन जीवन निरंतर एकरस तीवरगती से चल सके, उसके लिए क्या चाहिए? श दोनों ही शक्ति शाली हो, सेवा बहुत है, याद कमजोर है, याद बहुत अच्छी है, सेवा कमजोर है, तो भी तीवरगती नहीं हो सकती, याद और सेवा दोनों में तीवरगती चाहिए, शक्ति शाली चाहिए, तो दोनों ही शक्ति शाली है या फर्क पढ़ जाता है, य याद शक्तिशाली है, सेवा कमजोर है, या सेवा बहुत है, याद की शक्ति कितनी नहीं, बाबा कहते हैं, दोनों को चेक करो, बैलन्स है, कभी सेवा ज्यादा हो जाती है, कभी याद ज्यादा हो जाती, नहीं, दोनों साथ साथ हो, याद और निस्वार्थ सेवा, शक्तिश तो सेवा यथार्थ नहीं है स्वार्थ की सेवा ने निस्वार्थ सेवा है तो मायाजीत बनना बहुत सहच है हर कर्म में कर्म की समापती के पहले सदा विजय दिखाई देगी बाबा केती कर्म की आदी मध्यांत तीनों में विजयी अवस्था में रहेंगे इतना अटल निश्य का अनुभव होगा कि विजय तो हुई पड़ी है विजय होने पर नहीं मनाएंगे खुशी लेकिन सदा विजय का नशा बुद्धी में रहेगा अगर ब्रामण आत्माओं की विजय नहीं होगी तो किसकी होगी? अगर शक्तिशाली याद है और सेवा की वृत्ती है तो बाबा केते उस आत्मा को इतना नशा रहेगा कि कर्म करते आदी मध्य अंततीनों विजय आत्मा के नशे में रहेंगे ऐसा नहीं होगा कि विजय हुई तब नशा चड़ेगा या पहले लगेगा होगी या नहीं होगी सब कुछ करते सदा विजय की खुशी और नशे में रहेंगे तो बाबा केते अगर ब्राम्भन आत्माओं की विजय नहीं होगी तो किस की होगी? शत्रियों की होगी? ब्राम्भनों की विजय है ना, question mark नहीं रहेगा कर तो रहें, चल तो रहें, देख लेंगे, हो जाएगा, होना तो चाहिए तो ये शब्द नहीं आएंगे पता नहीं क्या होगा, होगा या नहीं होगा ये निश्य के बोल है क्या? निश्य बुद्धी विजय ये गायन है ना तो जब प्रैक्टिकल हुआ है तब तो गायन है ना तो निश्य बुद्धी विजय ये ब्रामन आत्माओं की निशानी है सदा निश्य होगा कि विजय हमारा जनम से ददिकार है लेकिन वो जो नशा खुशी कब होगी जब हमारा फाउंडेशन अल्पकाल की सफलता या है ना अल्पकाल की विजय नहीं हमारा फाउंडेशन शक्ति शाली याद और सेवा है निश्य बुद्धी की निशानी है विजय निश्य थै जैसे किसी भी प्रकार की किसको शक्ती होती है चाहे धन की हो, बुद्धी की हो, संबन संपर की हो तो उसको निश्चे रहता है कि क्या बड़ी बात है ये तो कोई बात ही नहीं है किसी के बस धन है, कोई लोन लेने आजाए कोई लोन मांगने आजाए कि आपने ये लिया था तो फट वापस कर देगा, कि क्या बड़ी बात है, लेकिन बाबा कहते हैं, ऐसे ही, कोई भी करम बंधन आए, या कोई भी सेवा की opportunity आए, या कोई भी ब्राह्मन जीवन की पुर्शार्थ की बात है, किसी में भी आत्मा को self-doubt नहीं होगा, कभी ऐसा नहीं लगेगा, कि होग या नहीं होगा, चाहे बात स्वब पुर्शार्थ की हो, चाहे सेवा की हो, सदा लगेगा निश्य की विजय हुई ही पड़ी है, तो वो जो अवस्था है, वो कैसे बनती, जब बाबा कहते हैं, आत्मा के अंदर सर्व शक्तियों की धारना होती, दुनिया में तो हद की शक धन की शक्ति है की धन की शक्ति करोडपतियों के पास है, सबसे बड़ा धन है अविनाशी धन, जो सदा साथ है, तो धन की शक्ति भी है, बुद्धी की शक्ति भी है, और पोजीशन की शक्ति भी है, सबसे स्रेष्ट पोजीशन, चाहे ब्रिकुटी सिंहासन की, चाहे अविनाशी ज्यानधन हमारे पास, सबसे बड़ी बुद्धी की शक्ति हमारे पास, दुनिया में तो स्थूल पढ़ाई लिखाई की शक्ति पर इतना उनको confidence होता, और हमारे पास तो परमात्म बुद्धी की, बुद्धिवानों की बुद्धी के द्वरा, जो दिवे बुद आत्मा की विजय नहीं होगी, तो किसकी होगी, तो बाबा कहते हैं, जो भी शक्तियां गाई हुई है, सब शक्तियां आप में हैं, है या कभी प्रायलोप हो जाती हैं, इन्हें इमर्ज रूप में अनुभव करो, सदा याद रखो, मैं कौन हूँ, मेरा साथी कौन है, और आत्मा को निश्य के आधार से सदा विजय अनुभव होगा, ऐसे नहीं हूँ तो सर्वशक्तिमान का बच्चा लेकिन अनुभव नहीं होता, तो सभी भरपूर हो कि थोड़ा-थोड़ा खाली हो, समय पर विधी द्वारा सिद्धी प्राप्त हो, विधी क्या है, निश्य बुद्धी विजय अन्ती, तो विजय तब होगी, जब निश्य होगा, कि मैं कौन हूँ और मेरा साथी कौन है, ऐसे नहीं समय पर हो नहीं और वैसे नशाओ की बहुत शक्तिया हैं, कभी अपने शक्तियों को भूलना नहीं, यूज करते जाओ, लेकिन यूज तो तब करे होगी जब पहले याद रहे, और याद करेंगे तब तो याद रहेंगी, अगर सारे दिन शक्तियों को याद ही नहीं करते, सर्वशक्तिवान बाप के का हाथ अपने सर पर अनुभव ही नहीं करते, तो समय पर कैसे याद आएगा? अगर स्वाप्रती कारे में लगाना आता तो दुसरे के कारे में भी लगा सकते हैं, पांडमों में शक्ती आ गए या कभी क्रोध आता है, थोड़ा-थोड़ा क्रोध आता है, बाबा पुछते हैं, कोई क्रोध करे तो क्रोध आता है, कोई इंसल्ट करे तो क्रोध आता है, ये तो ऐसे हुआ, जैसे दुष्मन आता है तो हार होती है, जीत के लिए दुश्मन आई ही न, ऐसा तो नहीं होगा न, माताओं को थोड़ा-थोड़ा मौ आता है, बाबा पुछते, पांडवों को अपने हर कल्प के विजय पन की खुशी, इमर्ज होने चाहिए, कभी भी कोई पांडवों को याद करेंगे, तो पांड वर्थात विजय लेकिन विधी क्या है, निश्य बुद्धी विजय अंति, तो सदा हर बात में, चाहे स्वपुर्शार्थ की है, चाहे सेवा की है, हर बात पर, हर विगन पर विजय कब बनेंगे, हर बात में अवस्था भी अच्छी हो, और कमाई भी निरंतर हो, वो कैसे निश्चित करें, जब निश्चे हो पक्का, तो बाबा केते हैं, निश्चे को नहीं हिलाना, मैं कौन, मैं किसकी संतान हो, बाबा केते हैं, पांडवों की कहानी का रह से ही क्या है, विजय है न, तो हर कल्प के विजय, इमर्ज रूप में नशा रहें, मर्ज नहीं, अच् पॉइंट है, सर्व द्वारा मान प्राप्त करने के लिए निर्मान बनो, तो बाबा कहते हैं, सभी अपने को सदा कोटों में कोई, और कोई में भी कोई स्रेष्ट आत्मा अनुभफ करते हो, करते हो हैं तो लेकिन अनुभफ करते हो, क्योंकि भाग्य तो हमारा बहुत उंच लेकिन उस भागय की स्मृतीमे रहने का भागय है या नहीं वो चैक करना है कि कोटों में कोई जो गाया हुआ है वो और कोई हह या आप ही हो तो कितना एक-एक आत्मा का मैंत्व है अर्थात HAR आत्मा महान है एक-एक ब्राह्मन आत्मा कोटों में कोई और कोई में भी कोई है तो जो जितना महान होता है महानता की निशानी है जितना महान उतना निर्मान क्योंकि सदा भरपूर आत्मा है जैसे व्रिक्ष के लिए कहते हैं जितना भरपूर होगा, उतना जुका हुआ होगा, और निर्मानता ही सेवा करती है, तो बाबा कहती है, महानता को देख नहीं सकते, लेकिन महानता की निशानी निर्मानता नजर आती है, उसी निर्मानता को देख कर आत्मा जानती है, कि हमें इनके जैसा बनना है, निर्मानत से सेवा होती है बाबा कहती है तो एक जैसे व्रिक्ष का जुकना सेवा करता है अगर जुका हुआ नहीं होगा तो सेवा नहीं करेगा जुका हुआ नहीं होगा तो फल लेंगे ही कैसे कोई है तो एक तरफ महानता है और दूसरे तरफ निर्मानता है तो महानता की स्मृती में रहेंगे तो निर्मान रहेंगे हैं तो बहुत महान बाबा ने सब कुछ दिया है लेकिन जब स्मृती में नहीं रहते अपने खजानों के तो मंगता बन जाते हैं वस्तू के भी और मान के भी तो बाबा कहते हैं लेकिन जब अपनी महानता की भरपूर्ता की स्मृति में रहते तो निर्मान होकर रहते और निर्मान होते तो दाता स्वरूप रहते हम जुके हुए रहते और ऐसी जुकी हुई निर्मान आत्माउं से हर एक को प्राप्ति होती तो बाबा कहते है, जो निर्मान होता है, वो सर्वद्वारा मान पाता है, स्वयम निर्मान बनेंगे, तो दूसरे मान देंगे, respect cannot be demanded, it can be commanded, मान मांगने से नहीं मिलता, मान, निर्मान रहेंगे, मान देंगे, तो मान मिलेगा, जो अभी मान में रहता, उसको कोई मान नहीं देते, अभी मान माना, अभी मेरी मान, अभी मान है न, तो वो भी कहता है, अभी नहीं मानोंगा, तो वो भी मान नहीं देता, दूसरे दूर भागेंगे उससे, तो माहान और निर्मान है या नहीं है उसकी निशानी है कि निर्मान सबको सुख देगा जहां भी जाएगा जो भी करेगा वो सुखदाई होगा और महानता निर्मानता की भी निशानी क्या दाता बनके रहेंगे सुख देने की वृत्ति होगी मंगत्या की वृत्ति नहीं होगी इससे चेक करो कि कितने महान हैं, जो भी संबन संपर्क में आए, सुख की अनुभूती करें, ऐसे हैं या कभी दुख भी मिल जाता है, अब सुख देने पे भी अटेंशन, और सुख लेने पे भी अटेंशन, किसी से दुख ले भी ना, इतने भरपूर हो सुख के सागर से, कि किसी का दिया हुआ दुख ले भी ना, निर्मानता कम है, तो सुख भी सधा नहीं दे सकेंगे, तो सदा सुख देते, सुख लेते, या कभी दुख देते, दुख लेते हैं, चलो देते नहीं, लेकिन ले भी लेते हो क्या, लेकिन कोई दे और आप नहीं लो ये तो आपके उपर है ना देने पर हमारा जोर नहीं पर लेने पर तो है वो दे जो भी कुछ दे उसके पास जो है वो दे पर हम ना ले जिसके पास होगा ही दुख वो क्या देगा दुख ही देगा ना लेकिन आपका काम है सुख लेना और स दुख देना, ऐसे नहीं कि कोई दुख दे रहा है, तो कहेंगे मैं क्या करूँ, बाबा ने कलका न, कोई दुख दे रहा है, तो वो दुख उसका दिया हुआ बाबा को दे दो, बाबा से रहम लेकर उसको दे दो, और अपने लिए भी रहम बाबा से ले लो, तो बाबा केते ऐसे नहीं कि कोई दुख दे रहा है, तो कहेंगे मैं क्या करूँ, मैंने नहीं दिया, लेकिं उसने दिया, अपने को चेक करना है, क्या लेना है, क्या नहीं लेना है, देने वाले के उपर नहीं है, अपने उपर है कि मुझे क्या लेना है, लेने भी भी होश्यारी चाहिए, इसलिए ब्राम्मन आत्माओं का गायन है, सुक के सागर के बच्चे, सुक स्वरूप और सुक देवा, तो सुक स्वरूप, सुक देवा आत्माई हो, दुख की दुनिया छोड़ दी, किनारा कर लिया, या भी एक पाउ दुख दाम में है, एक पाउ संगम पर है, बीच में तो थोड़ा थोड़ा वहां बुद्धी रह गई है, पहले तो पूरी पुरानी दुनिया से लंगर उठाना पड़े बुद्धी का, नहीं तो क्या होता, पुरानी दुनिया में अगर लगाओ जुकाओ है, तो पुरानी दुनिया तो ही दुख दाम, तो वहां का दुख थोड तो नहीं रह गई है, जब दुख दाम को छोड़ चले, तो ना दुख लेना है, ना दुख देना है, अच्छा, सदा योग की विधी द्वारा, सृष्ट सिद्धी को अनुभव करने वाले, सदा सधारन संसकार को स्रेश संसकार में परिवर्तन करने वाले, संसकार परिवर्तक आत्माओं को सदा प्रकृती जीत विकारों पर जीत प्राप्त करने वाले विजयी आत्माओं को सदा प्रयोग के गती को तीवर अनुभव करने वाले ज्यान सुरूप योग युक्त योगी आत्माओं को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते ऐसे मेचे प्यारे बाबा को भी हम बच्चों का याद प्यार गुड मॉनिंग और नमस्ते वर्दान है आज का उड़ती कला दवारा बाप समान ओल राउंड पार्ट पजाने वाले चक्रवर्ती भवा तो बाबा कहते, जैसे बाप all-round पार्ट धारी है, सखा भी बन जाते तो बाप भी बन जाते, ऐसे उरती कला वाले जिस समय, जिस सेवा की अवश्यक्ता होगी, उसमें संपन पार्ट बजा सकेंगे, ऐसा नहीं हम ये कर सकते, ये नहीं कर सकते, नहीं, जैसे बाबा all-rounder है, ऐसे all-round पार्ट बजाने वाले, उरती कला वाले, जिस समय, जिस सेवा की अवश्यक्ता है, वो सेवा कर सकेंगे, इसको ही कहा जाते है, all-round उरता पंची, उरने के लिए बहुत फ्लेक्सिबल होना पड़ता न, तो फ्लेक्सिबल होना है, वे ऐसे निर्बंधन होंगे, जो जहां भी सेवा होगी, वहां पहुंच जाएंगे, हर प्रकार की सेवा में सफलता मुरत बनेंगे, क्योंकि जो सेवा देगा, वो शक्ती भी देगा, हमें बस समर्पन बुद्धी होके चलना है, अगर हमारे अंदर बुद्धी का बंधन है, कि मैं ये कर सकता हूं, ये नही कर सकता, तो फिर वो बंधन बेड़ी बन जाता, लेकिन अगर निर्बंधन है, कि हम बाबा के हैं, बाबा जो कराएगा, हम क्यों नहीं कर सकते, तो बाबा केते हैं, ऐसे बच्चे को बाबा हर कार्य में यूज करता, उन्हें ही कहा जाता है, चक्रवर्ती, ओल राउन हो जाएगा, संगठन में एक दूसरे के प्रती वेहम की विमारी नहीं रखनी है, कि ये ऐसा है, ये ऐसा है, वेहम की विमारी तब होती है, जब किसी की कमजोरी को बुद्धी में रखा होता है, तो हर एक की विशेशता को बुद्धी में रखना है, स्मृती में रखना है, और faithful बनना है, faith रखना है कि ये आत्मा बाबा का बच्चा है और इनकी ये जो भी कर रहे हैं, कह रहे हैं इसके पीछे कोई नो कोई कारण है उनके कर्मों में, हर चीज में doubt नहीं रखना कि ये है ये बुरे या इनका intention अच्छा नहीं है हमेशा faith रखके चलना है तब संगठन में शक्ति आएगी Om Shanti